नमस्कार, स्वागत है झारखंड की फटाफट ताजा बड़ी खबरों में। पहली बड़ी खबर।
झारखंड के कई जिलों में आज भी होगी भारी बारिश। झारखंड के कई जिलों में आज यानी 17 सितंबर को भी भारी बारिश होने की संभावना है। खबर है कि मौसम विभाग ने रेड अलर्ट जारी कर तेज हवाओं के साथ भारी बारिश होने की चेतावनी जारी की है। खबर है कि बंगाल की खाड़ी में बने लो प्रेशर के कारण रविवार से ही झारखंड के कई जिलों में भारी बारिश हो रही है। वहीं सोमवार को भी लोगों को बारिश से राहत नहीं मिली। लगातार हो रही बारिश के कारण जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। झारखंड में एक जून से 15 सितंबर तक 822.2 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई, जबकि यहाँ से जहाँ यहाँ इस मौसम में आमतौर पर 920.8 मिलीमीटर वर्षा होती है। इस अवधि के दौरान वर्षा में 11 प्रतिशत की कमी दर्ज की गई है। आज से जारी होगा जेएसएससी सीजीएल परीक्षा का एडमिट कार्ड 21 और 22 सितंबर को होगी परीक्षा। जेएसएससी यानी झारखंड कर्मचारी चयन आयोग स्नातक स्तरीय प्रतियोगिता यानी जेएसएससी सीजीएल परीक्षा झारखंड के कई जिलों में 21 और 22 सितंबर को आयोजित होने वाली है। बता दें कि जेएसएससी यानी झारखंड कर्मचारी चयन आयोग ने 17 सितंबर को आधिकारिक वेबसाइट पर प्रवेश पत्र जारी करेगा। खबर है कि आयोग ने अभ्यर्थियों के पंजीकृत मोबाइल नंबर पर मैसेज भेजकर एग्जाम सेंटर और एग्जाम तिथि के साथ एडमिट कार्ड कब और कैसे मिलेगा, इस संबंध में सूचना पहले ही जारी कर दी है। इस परीक्षा में लगभग छः दशमलव पाँच शून्य लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है। बता दें कि इससे पहले ये परीक्षा 28 जनवरी और 4 फरवरी को आयोजित, जी हाँ परीक्षा आयोजित होनी थी। झारखंड में इस दिन होगी विधानसभा चुनाव। झारखंड में विधानसभा चुनाव नवंबर में दिवाली और छठ पूजा के बाद होने की संभावना जताई गई है। बता दें कि झारखंड विधानसभा का कार्यकाल 5 जनवरी 2025 को खत्म होगा। पिछला चुनाव दिसंबर 2019 में हुआ था। पिछले चुनाव में झारखंड मुक्ति मोर्चा, कांग्रेस और आरजेडी ने गठबंधन में चुनाव लड़ा था। झारखंड मुक्ति मोर्चा 30, कांग्रेस 16 सीटें जीती थी। वहीं भारतीय जनता पार्टी ने 25 सीटें जी हां जीत जीत पाई थी। खबर है कि महाराष्ट्र और झारखंड में चुनाव एक साथ कराए जा सकते हैं। महाराष्ट्र विधानसभा का कार्यकाल 26 नवंबर 2024 को ख़त्म हो रहा है, इसलिए वहां चुनाव इस तारीख से पहले होंगे। इसलिए ऐसा संभव है कि झारखंड के चुनाव महाराष्ट्र के साथ ही हो। झारखंड के सरकारी स्कूलों में स्कूली छात्रों के बनेंगे आधार कार्ड, होंगे अपग्रेड भी।
झारखंड के सरकारी स्कूलों में बच्चों का नया आधार कार्ड बनेगा। वहीं जिन छात्र छात्राओं का आधार का जहां आधार कार्ड बना हुआ है, उनका अपग्रेड किया जाएगा। पाँच साल से कम उम्र के छात्रों का नया आधार रजिस्ट्रेशन होगा। खबर है कि पाँच वर्ष से अधिक उम्र के वैसे बच्चे जिनका आधार कार्ड अभी तक नहीं बना है, उनका भी नया रजिस्ट्रेशन किया जाएगा। खबर है कि इनके अलावा पाँच से सात वर्ष के और पंद्रह से सत्रह वर्ष के वैसे बच्चे जिनका आधार कार्ड बन चुका है, उनका आधार में अनिवार्य रूप से बायोमेट्रिक अपडेशन किया जाएगा। इसमें बच्चों की आँखों के साथ साथ अंगुलियों की बायोमेट्रिक ली जाएगी और आधार में उसे अपग्रेड किया जाएगा। इसके लिए सभी सरकारी स्कूलों में कैंप लगेगा। झारखंड में स्टेनोग्राफर के लिए पाँच अक्टूबर तक कर सकते हैं आवेदन। जेएसएससी यानी झारखंड कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा कई विभागों में स्टेनोग्राफर के 455 के पदों, जी हाँ 455 पदों के लिए भर्ती निकाली गई है, जिसके लिए आवेदन कर, जी हाँ आवेदन करने की प्रक्रिया अभी जारी है और 5 अक्टूबर तक आवेदन किया जा सकता है। खबरों को माने तो जेएसएससी स्टेनोग्राफर भर्ती के लिए अप्लाई करने के लिए सामान्य ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लोगों को सौ रुपये की आवेदन फीस का भुगतान करना होगा। वहीं एसटी और एससी एससी वर्ग के लोगों को पचास रुपये का आवेदन शुल्क देना होगा। बता दें कि आवेदन पूर्ण रूप से ऑनलाइन माध्यम से ही अप्लाई हो पाएगा। जेएसएससी स्टेनोग्राफर भर्ती के लिए आवेदन करने के लिए उम्मीदवारों का किसी भी मान्यता प्राप्त संस्थान से स्नातक होना जरूरी है। केंद्र सरकार का बड़ा फैसला, पहली वंदे मेट्रो ट्रेन का नाम बदलकर किया नमो भारत रैपिड रेल। भारत की पहले वान जी हाँ वंदे मेट्रो ट्रेन का नाम बदलकर नमो भारत रैपिड रेल कर दिया गया है। खबर है कि जी हाँ गुजरात के दौरे पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सोमवार को स्वदेश निर्मित नमो भारत रैपिड रेल सर्विस को जी हाँ सर्विस को हरी झंडी दिखाएं। नमो भारत रैपिड रेल गुजरात के कच्छ जिले में स्थित भुज को राजधानी अहमदाबाद से जोड़ेगी। यह ट्रेन 360 किलोमीटर की दूरी छः घंटे से भी कम समय में पूरी करेगी। इससे पहले पश्चिमी रेलवे ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर जानकारी दी। वंदे मेट्रो ट्रेन में 12 एयर कंडीशन कोच हैं, जिनमें ऑटोमेटिक स्लाइडिंग दरवाजे, modular interiors, LED lighting, vacuum निकासी के साथ toilet, route map indicator, panoramic window, CCTV, phone charging जैसी सुविधाएं हैं। बता दें कि नमो भारत रैपिड रेल अत्याधुनिक सुविधाओं से सुसज्जित है। टक्कर से बचने के लिए ट्रेन में कवच जैसी उन्नत सुरक्षा प्रणाली लगी है। इसमें धुएं या आग का पता लगाने वाला ऑटोमेटिक सिस्टम भी है।
जीवन बीमा पर जीएसटी रेट की समीक्षा के लिए मंत्री समूह का गठन नवंबर में मिल सकती है बड़ी राहत। जीएसटी परिषद ने विभिन्न स्वास्थ्य और जीवन बीमा उत्पादों के प्रीमियम पर जीएसटी दर का सुझाव देने और 30 अक्टूबर तक अपनी रिपोर्ट देने के लिए तेरह सदस्यीय मंत्री समूह यानी जीओएम का गठन किया। खबर है कि समूह के सदस्यों में उत्तर प्रदेश, राजस्थान, पश्चिम बंगाल, कर्नाटक, केरल, आंध्र प्रदेश, गोवा, गुजरात, मेघालय, पंजाब, तमिलनाडु और तेलंगाना के सदस्य शामिल हैं। 9 सितंबर को हुई जीएसटी परिषद की चौवनवीं बैठक में जीवन और चिकित्सा बीमा पर जीएसटी के मौजूदा कर ढांचे की जांच और समीक्षा के लिए एक मंत्री समूह गठित करने का निर्णय किया गया है। बीमा प्रीमियम पर कराधान के बारे में परिषद द्वारा अंतिम निर्णय नवंबर में होने वाली अगली बैठक में मंत्री समूह की रिपोर्ट के आधार पर लिए जाने की संभावना है। साढ़े तीन सौ किलोमीटर स्पीड वाला तूफान तबाही मचाएगा, देश में भारी बारिश की चेतावनी। देश में अब मानसून जाने की तैयारी कर रहा है। ठंड ने दस्तक दे दी है, लेकिन उत्तर पूर्व में बंगाल की खाड़ी में चीन में तबाही मचा चुका साढ़े तीन सौ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार वाला चक्रवाती तूफान यागी पहुंच गया है, जिसका असर भारत में दिखने लगा है। इस तूफान के कारण गहरे दबाव का एरिया बन रहा है, जो कमज़ोर होते होते हवाओं में बदल जाएगा। इससे देश भर में तेज हवाएं चलने की संभावना है, जो कई राज्यों में तबाही का कारण बन सकती है। पंद्रह सितंबर से यह तूफान पूर्वी उत्तर प्रदेश में सक्रिय है और अब यह झारखंड समेत देश के अन्य राज्यों की ओर बढ़ सकता है। इससे जहां देश भर में 30 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चलेंगी, वहीं अगले चार दिन कई राज्यों में भारी बारिश होने की संभावना भी बनी रहेगी। अब ऑफिस के नहीं लगाने होंगे चक्कर, सिम कार्ड खरीदना हुआ आसान और सुरक्षित। डीओटी यानी दूरसंचार विभाग ने एयरटेल, रिलायंस जियो, बीएसएनएल और वोडाफोन आइडिया जैसे लीडिंग टेलीकॉम प्रोवाइडर्स के ग्राहकों के लिए सिम कार्ड खरीदने की प्रोसेस को आसान और सुरक्षित बनाने के लिए नियमों में कई महत्वपूर्ण बदलाव किए हैं। इन बदलावों के साथ अब से सिम खरीदने की प्रक्रिया आसान होने के साथ ही कागज रहित यानी पेपरलेस हो गई है। यह नए नियम भारतीय यूजर्स के लिए अधिक सुविधाजनक होने के साथ ही धोखाधड़ी जैसे मामलों से सुरक्षा प्रदान करने में मदद करेंगे।
डीओटी के इस नए नियम, जी हाँ नियमों के बाद ग्राहकों के अब सिम कार्ड खरीदने के लिए या अपना टेलीकॉम ऑपरेटर बदलने के लिए टेलीकॉम कंपनी के पास जाने की ज़रूरत नहीं होगी, क्योंकि ये प्रक्रिया अब ऑनलाइन हो गई है। सरल शब्दों में समझे तो ये नए नियम आपको ऑनलाइन ही सारी सुविधाएँ दे रहे हैं। यानी अगर आप नया सिम कार्ड लेना चाहते हैं या अपना टेलीकॉम ऑपरेटर बदलना चाहते हैं तो आप बिना किसी परेशानी के ऑनलाइन अपने डॉक्यूमेंट वेरीफाई कर सकते हैं। सरकार ने नए नियमों के बारे में सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर जानकारी शेयर की है और बताया है कि नए नियमों के बाद से धोखाधड़ी पर विराम लगेगा और सिम कार्ड खरीदना पहले से सुविधाजनक और आसान हो जाएगा। बता दें कि सरकार का लक्ष्य लोगों को धोखाधड़ी से सुरक्षित करना और भारत को डिजिटल देश बनाना है। इसके लिए सरकार लगातार प्रयास कर रही है। इसके साथ ही सरकार ने ई केवाईसी और सेल्फ केवाईसी भी शुरू की है। इसके जी हाँ इसके साथ यूजर्स को अब किसी टेलीकॉम ऑपरेटर के ऑफिस में जाने की ज़रूरत नहीं है। वे सेल्फ ही वेरिफिकेशन प्रोसेस को पूरा कर सकते हैं। प्रीपेड से पोस्टपेड या विपरीत ओटीपी वेरिफिकेशन प्रोसेस के माध्यम से ऑनलाइन किया जा सकता है। नया सिम कार्ड खरीदने की पूरी प्रक्रिया डॉक्यूमेंट्स की किसी भी फोटोकॉपी को शेयर किए बिना डिजिटल रूप से पूरी की जा सकती है।